सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम एक एकदम ब्रांड न्यू चैप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है Cooperative Organisation। ठीक है, अब हमने जॉइंट स्टॉक कंपनी कर लिया है हमारा, फिर उसके बाद जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग था हमारा वो भी हो चुका है। अब हमारा लास्ट जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का टाइप होता है, the last type of business organisation, वो होता है एक Cooperative Organisation। अब इस Cooperative Organisation के बारे में जानना कि ये क्या होता है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या होते हैं, इसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस, ये कितने टाइप्स का होता है, ये हम आज के लेक्चर में जानने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पे नॉर्मली समझने की कोशिश करते हैं कि Cooperative Organisation क्या होता है। उसके बाद हम इसको बाय जो भी यहाँ पे लिखा हुआ है हम नोट्स के थ्रू समझने जाएँगे। ठीक है, तो Cooperative Organisation का मतलब क्या होता है कि जब एक, सॉरी, जब दो या दो से ज़्यादा लोग आपस में मिल करके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं जिसमें बिजनेस करना मेन मोटिव नहीं रहता है, मेन मोटिव रहता है कि यहाँ पे कुछ और किया जाए। ठीक है, business is not the main motive, business रहता है लेकिन but that is not the main motive. तो उसे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation। म-, मतलब मैं यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे ले रहा हूँ कि फॉर एग्जांपल आपने, आपको जो है, आप देख रहे हैं कि अ-, अभी देश में कितना गर्मी पड़ रहा है, तो आपने सोचा कि देश में जो गर्मी पड़ रहा है उसका एक परमानेंट सॉल्यूशन ये है कि देश के लोग पेड़ लगाएँ। तो ये पेड़ लगाने का ए-, ए-, एम को ले करके आपने क्या किया, अपने दोस्त के साथ एक ग्रुप बनाया और आप दोनों ने ये सोचा कि हम अब से जहाँ पे भी हम लोग पेड़ लगा सकते हैं हम वहाँ पे पेड़ लगाएँगे। फिर आप दोनों ने शुरू किया, फिर इसके साथ साथ जैसे ये आगे बढ़ता गया वैसे और भी लोग इसमें ऐड होते गए। जैसे कुछ दिन बाद आपका और एक दोस्त आपके ग्रुप में ऐड हो गया, फिर कुछ दिन बाद और एक आदमी आपके ग्रुप में ऐड हो गया। तो इस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे कुछ लोग इसे शुरू करते हैं एक ऐसे काम को करने के लिए जो कि सोसाइटी के लिए बेनिफिशियल होता है, एंड टाइम के साथ साथ इसमें और भी लोग ऐड होते रहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation। आपने शुरू किया कि सभी को पेड़ लगाना चाहिए, पेड़ को बचाना चाहिए, तो तो फिर ग्रीनरी कंजर्वेशन ये एम को साथ में ले करके आपने एक काम को शुरू किया, फिर आपके साथ एक आदमी आया, फिर दो आदमी आया, तीस आदमी आ गए, मतलब तीसरा चौथा आदमी आ गया। ऐसे कर कर के आपका जो ग्रुप था जो कि एक दो लोगों से शुरू हुआ था, वो ग्रुप अब बहुत लोगों का ग्रुप बन गया है। तो इसे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation. अब ये जो Cooperative Organisation होता है ये या तो बिजनेस करने के लिए हो सकता है या फिर बिजनेस को छोड़ के भी कोई सोशल सर्विस करने के लिए, जैसा कि हमने यहाँ पे देखा कि जैसे यहाँ पे पेड़ों को बचाने के लिए या फिर हो सकता है कि जानवरों को बचाने के लिए, जो स्ट्रीट डॉग्स होते हैं उन, उनको सेवा देने के लिए, तो इन सब अलग-अलग कामों के लिए इनको बनाया जा सकता है। तो इसी टाइप का ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे काफ़ी लोग, मतलब अच्छे खासे लोग आपस में कोऑपरेशन के साथ आपस में मिलजुल कर किसी काम को करने के लिए सामने आते हैं, तो इसे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation. ठीक है, this is known as Cooperative Organisation. अब आइए इसको पहले हम लोग डेफिनेशन के थ्रू देख लेते हैं। So a cooperative organization is an association of persons, मतलब group of persons, usually of limited means who have voluntarily joined together to achieve a common economic end through the formation of a democratically controlled organization, making equitable distributions to the capital required and accepting a fair share of risk and benefits of the undertaking. अब ये तो बहुत यहाँ पे क्रिटिकल लैंग्वेज हो गया। मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में ये बोलता हूँ कि एक Cooperative Organisation जो है वो पहली बात लोगों का एक ग्रुप है जिसमें लिमिटेड लोग रहते हैं। मतलब ऐसा नहीं होगा कि इस, इसमें जितने लोगों को आपको ऐड करना है आप उतने लोगों को यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे लिमिट रहता है कि 100 जन या फिर 1000 जन या फिर 1 लाख जन, उस हिसाब से यहाँ पे लोगों को रखा जाता है। Who have voluntarily joined together to achieve a common economic end through the formation of a democratically controlled organization. मतलब उन सभी ने voluntarily, मतलब आपसी सहमति से, आप अपने मत से, मतलब अपने पूरा एकदम क्या बोलते हैं, अपने होशो हवा, होशो आवाज में उन लोगों ने यहाँ पे अग्री किया है कि हम एक ग्रुप बनाएँगे एंड उसका एम क्या रहेगा कि एक कॉमन इकोनॉमिक एंड, मतलब कॉमन इकोनॉमिक एंड का मतलब बिजनेस करने के लिए यहाँ पे हो सकता है। कैसे? Through the formation of a democratically control organisation. मतलब हम लोग ये अग्री कर रहे हैं कि हम आपस में मिल करके एक कॉमन इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव यानी कि बिजनेस करेंगे, किसके थ्रू? एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू जो कि डेमोक्रेटिकली, डेमोक्रेटिकली मतलब जो कि आप बोल सकते हैं जो कि फेयर तरीके से चलता हो। ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसमें आज किसी को मेंबर बना लिया, उसका सारा पैसा ले लिया, बाद में उसको निकाल दिया। मतलब एक फेयर तरीके से ऑर्गेनाइजेशन को काम करना चाहिए। Making equitable distributions to the capital required, मतलब इस काम को करने के लिए जो भी पैसों की ज़रूरत होगी हम वो पैसे यहाँ पे देंगे। And accepting a fair share of risk and benefits of the undertaking. And वो काम जो हम कर रहे हैं उससे जो भी बेनिफिट बाहर आएगा या फिर जो भी रिस्क होगा वो हम बेयर करेंगे। तो इससे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation. अब I am damn sure आपको कुछ खास समझ में आया यू, आपको समझ में आया नहीं होगा, तो मैं आपको इसको तोड़ तोड़ करके समझाता हूँ। सब, सबसे पहली बात कि this is an association of person, मतलब लोगों का एक ग्रुप है, ठीक है, who have voluntarily joined together, मतलब उन लोगों का जो ज्वाइनिंग है वो वॉलंटरीली मतलब अपनी मर्जी से हुआ है, किसी ने उन्हें ज़बरदस्ती फोर्स नहीं किया है कि तुम यहाँ पे आओ और यहाँ पे काम करो, ठीक है। अब इन लोगों ने जॉइंट मतलब वॉलंटरी ज्वाइन किया है किसके लिए? To do a, to do common business. Common business करने के लिए इन लोगों ने यहाँ पे ज्वाइन किया हुआ है, किसके थ्रू? एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू जो कि डेमोक्रेटिकली मतलब जो कि, अ, क्या बोलते हैं, जो कि एक फेयर तरीके से काम करेगा, जिसमें कोई भी गलत काम नहीं होगा। मतलब यहाँ पे through a fair organisation, through a fair organisation and इस ऑर्गेनाइजेशन का जो भी कैपिटल होगा वो हम लोग कंट्रीब्यूट करेंगे, एंड जो भी यहाँ पे से रिस्क मतलब जो भी रिस्क होगा वो हम लोग यहाँ पे रखेंगे, एंड जो भी प्रॉफिट होगा वो भी हम लोग यहाँ पे रखेंगे। तो अगर सिंपल लैंग्वेज में कहा जाए तो Cooperative Organisation एक लोगों का ग्रुप होता है जिसमें हर एक आदमी अपने मर्जी के साथ ज्वाइन करता है एक ऐसे काम को करने के लिए जो कि सभी के लिए, जो भी उस ग्रुप में है उस उन सभी के लिए बेनिफिशियल होगा।
एक ऐसे ग्रुप को बना करके जो कि फेयर तरीके से काम करेगा, उसमें जो भी कैपिटल चाहिए होगा वो वो लोग कंट्रीब्यूट करेंगे एंड यहाँ से जो भी प्रॉफिट या लॉस आता होगा या फिर जो भी यहाँ पे से रिस्क बाहर में आता होगा वो वो लोग अपने हिसाब से बेयर करेंगे, ठीक है। तो इसे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation. ये बेसिकली एक लोगों का ग्रुप होता है, ठीक है। सो होप आपको समझ में आया होगा कि Cooperative Organisation क्या होता है। अगर समझ में न-, नहीं आया है तो आप थोड़ा सा मतलब पीछे रिवाइंड करके आप थोड़ा देख लीजिए, आपको फिर से समझ में आ जाएगा, ठीक है। Now the word cooperation stands for the idea of living together and working together. मतलब यहाँ पे सभी कोऑपरेट करके काम करेंगे। Cooperation is a form of business organization, the only system of voluntary organization suitable for poorer people. मतलब जिन लोगों के पास उतना पैसा नहीं होता है कि वो लोग पार्टनरशिप बना सके या फिर सोल प्रोप्राइटरशिप बना सके, क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में भी आपको खुद पैसा वहाँ पे लगाना होता है। तो जब आप बाकी सारे बिजनेसेस को आप खोल नहीं पाते हैं तो उस टाइम पे एक ऑप्शन रहता है कि आप एक Cooperative Organisation बना सकते हैं। It is an organization where persons voluntarily associate together as human beings on basis of equality for the promotion of economic interest of themselves. मतलब यहाँ पे हर एक आदमी अपने मर्जी से है एक इकोनॉमिक इंटरेस्ट यानी कि पैसे कमाने के इससे with the aim of earning money वो लोग साथ रहते हैं, ठीक है। सो ये है Cooperative Organisation. सिंपल लैंग्वेज में लोगों का एक ग्रुप जहाँ पे सभी लोगों ने वॉलंटरीली ज्वाइन किया हुआ है एक कॉमन बिजनेस करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू, जिस ऑर्गेनाइजेशन का पैसा भी वही लोग ल-, ल-, जिस ऑर्गेनाइजेशन का पैसा भी वही लोग लगाने वाले हैं एंड जो भी रिस्क या फिर प्रॉफिट और लॉस होगा वो भी वो लोग आपस में बांट लेंगे, ठीक है। तो इसे हम लोग कहते हैं Cooperative Organisation, ठीक है। अब Cooperative Organisation भी आप कह सकते हैं या फिर आप इसे कोऑपरेटिव सोसाइटी भी कह सकते हैं, दोनों चीज़ें अलाउड है। Either you can say a cooperative organisation और you can say a cooperative society, ठीक है। तो दोनों का एक ही बात होता है। तो अब हम देखते हैं कि इस Cooperative Organisation का कैरेक्टरिस्टिक क्या होता है। तो सबसे पहली बात यह है कि ये एक वॉलंटरीली ऑर्गेनाइजेशन है। ये एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन है का क्या मतलब है कि इस Cooperative Organisation के जितने भी लोग मेंबर होते हैं वो सभी लोग अपनी सहमति से, अपनी मर्जी से मेंबर बनते हैं, कोई भी उन्हें जबरदस्ती मेंबर नहीं बना सकता है।
ठीक है, आपको अपनी मर्जी के साथ अगर आना है तो आइए, और अगर नहीं आना है तो आपको कोई फोर्स भी नहीं करने वाला है। So the membership of a cooperative society is voluntarily in nature, that is, it is as per the choice of people. Any individual can join the cooperative society and can also exit the membership as per his or her desire. The members need to serve a notice before deciding to end the association with the society. मतलब यहाँ पे आपका मन के हिसाब से होगा, आपको जब आना है तब आप आइए, आपको जब छोड़ के जाना है आप तब जा सकते हैं। ठीक है, मतलब ये टोटली आपके हिसाब से है कि आपको अगर मन करता है तो आइए, और अगर नहीं करता है तो आप छोड़ के भी जा सकते हैं। ठीक है, फिर इसके बाद आता है ओपन मेंबरशिप। अब the membership of a cooperative society is open to all, that is membership is open to all irrespective of their caste, creed and religion. मतलब यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे हर एक आदमी मेंबर बन सकता है। यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ मुस्लिमों को, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ मुस्लिमों को मेंबर बनाया जाएगा या फिर यहाँ पे सिर्फ हिंदू को या फिर क्रिश्चियन को मेंबर बनाया जाएगा। मतलब यहाँ पे जात पात का कोई चीज़ नहीं आता है, हर एक इंसान जो कि इन, इंसान है वो इसका मेंबर बन सकता है। यहाँ पे कोई भी जात पात देखा नहीं जाता है। ठीक है, फिर अगर बात करें रजिस्ट्रेशन का, so cooperative society needs to get registered in order to be considered a legal entity. After registration it can enter into contracts and acquire property in its name. मतलब जैसे कंपनी को रजिस्टर करवाना जरूरी होता है, ठीक उसी तरीके से एक कोऑपरेटिव सोसाइटी को या फिर एक Cooperative Organisation को भी रजिस्टर करवाना कंपलसरी होता है। ठीक है, फिर अगर बात करें लिमिटेड लायबिलिटी की, तो ये तो अब तक हम समझ ही चुके हैं कि ये क्या होता है कि जो भी लोग मेंबर होते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी का, उनका लिमिटेड लायबिलिटी होता है। जितना कैपिटल उन्होंने कंपनी को दिया हुआ है, जितना पैसा उ-, उन्होंने कंपनी में लगाया हुआ है, वो लोग सिर्फ उतने तक का ही लायबल होते हैं, उससे एक रुपया ज़्यादा भी उनसे मांगा नहीं जा सकता है। ठीक है, ये लिमिटेड लायबिलिटी तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि जितना पैसा का कोई आदमी मेंबर बना है वो सिर्फ उतने पैसों का ही उसे देने की ज़रूरत है, उससे एक रुपये भी ज़्यादा देने की ज़रूरत उसे है नहीं। ठीक है, फिर है डेमोक्रेटिक कैरेक्टर। अब cooperative society forms a managing committee and elected members have the power to vote and choose among themselves. The managing committee is formed so as to take important decisions regarding the operations of the society. अब इसका डेमोक्रेटिक कैरेक्टर का क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? जहाँ पे देश के लोग आपस में आपस में मिलजुल कर इलेक्शन के थ्रू अपना लीडर को चूज करते हैं, वो कहलाता है डेमोक्रेसी। तो ठीक इसी तरीके से एक कोऑपरेटिव सोसाइटी में कौन लोग इसके हेड होंगे, कौन लोग इसके तो सबसे टॉप सबसे टॉप लेवल पे कौन-कौन लोग होंगे, ये भी इलेक्शन के थ्रू ही निकाला जाता है। It is through election that who are going to be at the top is decided. ठीक है। फिर अगर बात करें सर्विस मोटिव की, so the formation of a cooperative society for the welfare of the weaker sections of the community. If the cooperative society earns profit it will be shared among the members as dividend. मतलब यहाँ पे ये जो बनाया जाता है कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये बेसिकली सोशल वर्क के लिए ही बनाया जाता है। सोशल वर्क करके पैसा कमाना, ये उसके लिए बनाया जाता है। ठीक है, जैसे मैं अगर सबसे बेस्ट एग्जांपल बोलूं तो वो है अमूल। अमूल एक Cooperative Organisation है, ये कोऑपरेशन के साथ चलता है। तो ये क्यों बनाया गया था? ये इसलिए बनाया गया था ताकि लोगों, मतलब जो लोग, मतलब जिसको कहा जाता है कि जो लोग उतना महँगा पैकेज दूध नहीं अफोर्ड कर सकते थे, तो उन लोगों को कम दाम में दूध देने के लिए इस कंपनी को बनाया गया था। तो इसका मेन मोटिव जो रहता है वो लोगों की सेवा करना, जन कल्याण ही रहता है, लेकिन उसके साथ-साथ प्रॉफिट अर्निंग भी इसका मोटिव रह सकता है। ठीक है, लेकिन cooperative society basically social work के लिए ही बनाया जाता है। अगर उसमें प्रॉफिट होता है तो ठीक है, नहीं तो ऐसा नहीं है कि अगर प्रॉफिट नहीं होगा तो हम कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाएँगे भी नहीं। ठीक है। <clears throat> फिर अगर बात करें under state control, so in order to safeguard the interest of the society members, the cooperative society is under the control and supervision of the state government. The society has to maintain accounts which will be audited by an independent auditor. मतलब क्या होता है कि इसके ऊपर में जो स्टेट गवर्नमेंट रहती है, मतलब ये लोग जिस भी स्टेट को बिलोंग करते हैं तो उस स्टेट गवर्नमेंट का कुछ कंट्रोल इनके ऊपर में रहता है, मतलब ये पूरे तरीके से फ्री नहीं होते हैं। ये भी सेंटर, ये भी स्टेट गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर में ही आते हैं। ठीक है, अब अगर बात करें कि Cooperative Organisation का फायदा क्या है, तो सबसे पहला फायदा तो यही है कि इसको बनाना बहुत आसान है। जिन लोगों के पास उतने पैसे नहीं हैं वो लोग इसे आसानी से बना सकते हैं। So cooperative society is a voluntary association and may be formed with the minimum of 10 ad-, adult members. Its registration is very simple and can be done without much legal formalities. मतलब बनाना काफ़ी आसान है, 10 लोगों को लेके इसको बनाया जा सकता है।
एंड इसमें ऐसा नहीं है कि आपको अगर रजिस्ट्रेशन भी करवाना होगा तो उसके लिए इतना कुछ करना होता है, जो कि हमने कंपनी के केस में देखा था कि एमओए बनाओ, फिर एओए बनाओ, फिर ये सबको फाइल करो, फिर वो देखेगा, फिर वहाँ से अगर उसे ठीक लगेगा तो वो वहाँ से भेजेगा, फिर सर्टिफिकेट देने के बाद एक बार फिर से सर्टिफिकेट ऑफ बिजनेस के लिए अप्लाई करो, फिर वो चेक होगा, फिर उसके हिसाब से आपको दिया जाएगा। तो इतना तामझाम इसमें नहीं रहता है, इसमें आप आ-, आसानी से Cooperative Organisation बना सकते हैं, ठीक है। फिर अगर फिर, फिर इसके बाद जो आता है वो है open membership. Membership in a cooperative organisation is open to all people having a common interest. A person can become a member at any time he likes and can leave the society at any time he by returning his shares without affecting its continuity. मतलब इसमें कोई भी आ सकता है, इसके ऊपर में ऐसा नहीं रहता है कि ये आदमी नहीं आ सकता है, ये आदमी नहीं आ सकता है। इसमें कोई भी आदमी जिसको मतलब जो कि उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ सहमत है, मतलब obvi-, obvious सी बात है आपका जो थिंकिंग है वो एक जैसा होना चाहिए। तो जिन लोगों का एक जैसा थिंकिंग है, जो लोग एक ही जैसा सोचते हैं, वो लोग यहाँ पे आसानी से आकर के बना सकते हैं। एंड जब उन्हें ज़रूरत पड़ती है तो वो लोग छोड़ के भी जा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो मेंबरशिप है उसके ऊपर ये नहीं रहता कि आप एक बार अगर बन गए तो आपको जाने में मुश्किल होगी। आ-, आप बन जाइए मेंबर, अगर आपको ठीक नहीं लगता है तो आप छोड़ दीजिए। फिर बात करते हैं डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट की। So cooperative society is managed in a democratic manner. It is based on the principle of one man one vote. All members have equal rights and can have a voice in its management. तो मेन बात यहाँ पे ये है कि इस Cooperative Organisation में इलेक्शन के थ्रू ये चूज किया जाता है कि ये Cooperative Organisation का हेड कौन होगा। तो इसमें ये नहीं रहता है कि मतलब यहाँ पे ये हो गया कि वो जिसने उस ऑर्गेनाइजेशन को स्टैब्लिश किया था उसने अपने बेटे को हेड बना दिया, या फिर उसको किसी ने पैसा दे दिया और बोला कि ये लो इस आदमी को यहाँ पे हेड बना दो। ऐसा यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ पे जो भी लोग इसका हेड बनना चाहते हैं they must be elected, उन लोगों का इलेक्शन होता है एंड उसके बाद वो लोग हेड बनते हैं। तो यहाँ पे कोई भी जो खराब चीज़ होती है कि नेपोटिज्म के थ्रू आ गए या फिर फेवरेटिज्म के थ्रू आ गए, तो वो सब चीज़ें यहाँ पे बहुत कम होती है या फिर, या फिर नहीं ही होती है, ठीक है। फिर लिमिटेड लायबिलिटी, ये हम ऑलरेडी जान चुके हैं कि जो भी Cooperative Organisation के मेंबर्स रहते हैं उनका लायबिलिटी हमेशा लिमिटेड रहता है। उन लोगों ने जितना पैसा लगाया हुआ है कंपनी में, सिर्फ वो लोग उतना ही पैसा देने वाले हैं, उससे एक भी रुपया देने की उन्हें ज़रूरत है नहीं।
ठीक है। फिर स्टेबिलिटी की बात करें तो अभी हमने देखा था कि अगर Cooperative Organisation का कोई भी मेंबर अगर उसे छोड़ के चला जाता है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो Cooperative Organisation उसी टाइम पे बंद हो जाएगा। Cooperative Organisation इटर्निटी तक कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके लिए ऐसा नहीं है कि ये आदमी अगर आता है एंड ये आदमी ने अगर यहाँ पे इसे छोड़ दिया तो वो भी ख़त्म हो जाएगा, जो कि पार्टनरशिप के केस में होता है कि जैसे आपका पार्टनर चला जाता है या फिर उसकी डेथ हो जाती है तो उसी टाइम पे पार्टनरशिप भी ख़त्म हो जाता है। लेकिन यहाँ पे वो सब चीज़ें नहीं होती हैं, ठीक है। फिर बात है economical operation. So the operation of a cooperative society is quite economical due to elimination of middleman and the voluntary service provided by its members. अब, अब ये जो Cooperative Organisation होता है इसको चलाना काफ़ी सस्ता होता है, कंपनी के मुकाबले तो बहुत ही सस्ता होता है। तो ये इसका एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, क्योंकि कंपनी में आपको पहली बात यहाँ पे आपको यहाँ पे डायरेक्टर रखना होगा, फिर आपको अकाउंट्स मैनेज करने के लिए अकाउंटेंट्स को रखना होगा, सीएस को रखना होगा, लॉयर को रखना होगा, सीए को रखना होगा, अलग-अलग लोगों को यहाँ पे रखना होता है। लेकिन यहाँ पे उतने लोगों की ज़रूरत होती नहीं है। तो इसी वजह से ये जो इसको मैनेज करना जो है वो काफ़ी सस्ता पड़ता है, ठीक है। फिर जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है government patronage. Government gives all kind of help to cooperative such as loans at lower rate of interest and relief in taxation. तो सरकार भी आपकी यहाँ पे मदद करती रहती है। लो टैक्स रेट पे आपको लोन मिल सकता है, या फिर अगर बात करें तो आपको जो नॉर्मल आपका जो आपका जो इनकम टैक्स होता है उसके ऊपर में भी आपको छूट दिया जा सकता है। फिर लो लो मैनेजमेंट कॉस्ट, ये, ये, ये और ये पॉइंट एक ही जैसा है कि यहाँ पे उतने ज़्यादा लोगों की अपॉइंटमेंट की ज़रूरत होती नहीं है, तो इन सभी ऑर्गेनाइजेशंस को बनाना काफ़ी सस्ता पड़ता है, ठीक है। फिर है mutual cooperation. Cooperative societies promote the spirit of mutual understanding, self help and self government. They save weaker sections of the society from exploitation by the rich. The underlying principle of cooperation is self help through mutual help. अब यहाँ पे क्या होता है कि जो भी मेंबर्स होते हैं वो लोग आपस में कोऑपरेट करके काम करते हैं, तो इससे जो कोऑपरेशन के साथ काम करना या फिर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ काम करना, इस चीज़ को बढ़ावा मिलता है। This thing is promoted that working with mutual cooperation Working with self understanding, ये सब चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा बढ़ती है, ठीक है। फिर बात करें no speculation, so the share is always open to new members. The shares of cooperative society are not sold at the rates higher than their par values, hence it is free from evils of speculation in share values. मतलब जो कि शेयर के केस में होता है कि वहाँ पे बहुत टाइम पे ये होता है कि जो शेयर होता है उसका जो ओरिजिनल दाम रहता है उससे बहुत ज़्यादा दामों में उसे बेच दिया जाता है, लेकिन यहाँ पे वो सब चीज़ें यहाँ पे नहीं रहती है। The share is always open to new members. The shares of cooperative society are not sold at the rates higher than their par values, hence it is free from evils of speculation in share values. देखिए यहाँ पे जो मतलब ये जो Cooperative Organisation होता है इसका भी एक इसका भी एक शेयर कैपिटल होता है, लेकिन ये जो शेयर कैपिटल होता है ये आप ये आप आसानी से मार्केट में जा कर के बेच नहीं, ये आप आसानी से जा कर के मार्केट में आप बेच नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक शेयर जो कि किसी Cooperative Organisation का अगर पंद्रह रुपए का है तो पहली बात मार्केट में इसके लोग ही उतने हैं नहीं। तो अगर कोई ये सोचता है कि मैं पंद्रह रुपए का शेयर को तीस रुपए का शेयर बोल करके बेच देता हूं, तो वो यहाँ पे होगा नहीं। यहाँ पे ये अलाउड नहीं होता है। यहाँ पे जो भी शेयर है वो जितना दाम का शेयर रहता है वो सिर्फ उतने दामों में बिकता है, उससे एक भी रुपया ज़्यादा में यहाँ पे बेचा नहीं जाता है। तो इसकी वजह से जो स्पेकुलेशन होता है, मतलब शेयर्स के दामों में ऊपर, शेयर्स के दामों को जानबूझ के ऊपर नीचे कर देना, वो यहाँ पे बहुत कम होता है। फिर अगर नेक्स्ट की बात करें तो वो है economic advantages. Cooperative societies provide loans for productive purposes and financial assistance to farmers and other low income earning people. अब ये जो होते हैं ये बेसिकली जैसा कि मैंने आपको बोला कि समाज सेवा करने के लिए इनको बनाया जाता है। तो ये लोग बेसिकली जो छोटे लेवल पे जो फार्मर्स होते हैं ये उन फार्मर्स को हेल्प करते हैं, जो कि मैंने अमूल के बारे में बताया था कि जब अमूल बनाया गया था तो उसे बनाते वक्त बहुत सारे फार्मर्स को वहाँ पे हेल्प मिला था। तो ये जो Cooperative Organisations होते हैं ये जैसे जैसे इनका मतलब जैसे जैसे ये बनते हैं वैसे वैसे ये जो पुअर फार्मर्स होते हैं या फिर जो गरीब दुकानदार होते हैं, जो लोग उतना हाई इंटरेस्ट में लोन नॉर्मल बैंक से नहीं ले सकते हैं, तो उन लोगों को ये लोग हेल्प करते हैं, ठीक है।
एंड इसके अदर बेनिफिट्स भी होते हैं। Cooperative societies are exempted from paying registration fees and stamp duties in some states. मतलब कहीं कहीं पे इनको रजिस्ट्रेशन फीस भी देने की ज़रूरत होती नहीं है। स्टैम्प ड्यूटी मतलब वो भी एक तरीके का टैक्स ही होता है, तो वो भी आपको देने की ज़रूरत है नहीं। These societies have priority over other creditors in realizing its dues from the debtors and their shares cannot be decreed for the realization of debts. मतलब अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी ने किसी कंपनी को लोन दिया हुआ है एंड अगर वो कंपनी डूब रही है, तो हम जानते हैं कि जब भी कंपनी डूबती है तो डूबते वक्त सबसे पहले जो पैसा है वो क्रेडिटर को दिया जाता है। लेकिन कोऑपरेटिव सोसाइटी ने अगर किसी को लोन दिया हुआ है तो इससे कि पहले क्रेडिटर को लोन, मतलब इससे कि पहले क्रेडिटर को उसका पैसा वापस मिले, कोऑपरेटिव सोसाइटी अपना पैसा वापस ले सकती है। ठीक है, तो ये अलग-अलग तरीके के बेनिफिट्स होते हैं जो कि कोऑपरेटिव सोसाइटी को दिए जाते हैं। फिर अगर बात करें तो हमारा आता है डिसएडवांटेजेस ऑफ Cooperative Organisation. किसके, किसके डिसएडवांटेजेस क्या है? तो सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है वो है लिमिटेड कैपिटल। आप Cooperative Organisation से एक हद तक का ही पैसा ला सकते हैं। इसके जो मेंबर्स होते हैं वो बहुत लिमिटेड होते हैं। कंपनी के केस में तो अनलिमिटेड मेंबर्स वहाँ पे हो सकता है, तो आप वहाँ पे जितना पैसा ला सकते हैं यहाँ पे उतना पैसा लाना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, फिर अगर बात करें inefficient management, so the management of a cooperative society is generally inefficient because the managing committee consists of part time and inexperienced people. Qualified managers are not attracted towards a cooperative on account of its limited capacity to pay adequate remuneration. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो लोग इसका मेन मैनेजमेंट संभालते हैं वो लोग कुछ खास क्वालिफाइड होते नहीं हैं। मतलब जैसे एमबीए हो गए, सीए, सीएस, इस टाइप के लोग इसमें बहुत कम ही काम करते हैं, क्योंकि पहली बात यह है कि ये सब जो Cooperative Organisation होता है ये लोग बहुत लो लेवल पे काम करते हैं, ये लोग बहुत कम कैपिटल के साथ काम करते हैं। तो अगर जब पैसा ही कम है तो उतने कम पैसों में अगर C A, C S, M B A जैसे लोगों को अपॉइंट किया जाएगा तो फिर ये तो फिर कोऑपरेटिव करने का मतलब ही क्या हुआ। तो इसी वजह से इसमें जो भी लोग इसके मेन मैनेजमेंट को संभालते हैं, they are not, वो लोग बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड या फिर बहुत ज़्यादा या फिर बहुत ज़्यादा स्किल्ड नहीं होते हैं। उन लोगों के पास लिमिटेड स्किल्स होते हैं, जिसकी वजह से ये जो इसका मैनेजमेंट होता है वो काफ़ी इनएफिशिएंट हो जाता है। कंपनी के केस में अलग-अलग क्वालिफ-, अलग-अलग क्वालिफिकेशंस के लोगों को मेन मैनेजमेंट में रखा जाता है, लेकिन उन लोगों का उ-, उतना, लेकिन उ-, उतने ज़्यादा क्वालिफाइड लोग यहाँ पे नहीं रहते हैं। तो इसकी वजह से इसका जो मैनेजमेंट है वो बहुत इनएफिशिएंट होता है। फिर बात करें absence of motivation. So cooperative societies formed for mutual benefit and the interest of and the interest of individual members is not fully satisfied. There is no direct link between effort and reward, hence members are not inclined to put their best efforts in a cooperative society. अब देखिए कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या होता है कि यहाँ पे किसी एक आदमी के बेनिफिट के लिए नहीं बल्कि हर एक आदमी के बेनिफिट के लिए काम किया जाता है। मतलब ये है कि अगर किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में अगर एक हज़ार लोग हैं एंड कहीं से अगर एक लाख रुपया आया तो ये जो एक लाख रुपया है ये हर एक आदमी में इक्वली तरीके से बांटा जाएगा। तो इसमें से कुछ लोग हो सकते हैं जो कि ये सोचेंगे कि भाई कोऑपरेटिव सोसाइटी में इतना काम किया, इतना पैसा लगाया तो भी उतना हमें रिटर्न नहीं मिल पा रहा है। ठीक है, अगर मैं कंपनी के बारे में बात करूँ तो वहाँ पे आपने जितने ज़्यादा शेयर्स खरीदे होंगे आपको उतना ज़्यादा डिविडेंड यहाँ पे मिलने वाला है। लेकिन यहाँ पे वो सब चीज़ें मैटर नहीं करती है। यहाँ पे आपने कंपनी या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटी में आपने कितना ही कंट्रीब्यूशन की क्यों ना किया हो, इस बात की गारंटी नहीं है कि आपको बाकियों के मुकाबले ज़्यादा पैसे यहाँ पे मिलने वाले हैं। तो ये जो यहाँ पे बात आती है कि एफर्ट ज़्यादा लगाओ या फिर या फिर कम लगाओ तुमको उतना ही प्रॉफिट है जो कि मिलने वाला है। तो इसकी वजह से जो लोग इसमें होते हैं they are not that much motivated, वो लोग उतना ज़्यादा मोटिवेशन के साथ काम नहीं करते हैं। ठीक है, फिर अगर बात करें तो अगला है differences and factionalism among among members. Once the initial enthusiasm about the cooperative ideal is exhausted, differences and group conflicts arise among members. Then it becomes difficult to get full cooperation from the members. The selfish motives of members begin to dominate. The service motive is sometimes forgotten. तो यहाँ पे क्या होता है कि देखिए, एक बार अगर कोऑपरेटिव सोसाइटी बन जाती है ना, तो एक बार अगर जिस काम के लिए उसे बनाया गया था, मतलब एक बार अगर वो कोई बहुत बड़ा काम हो जाता है, ठीक है, तो उसके बाद लोग उतने ज़्यादा इसमें इंटरेस्टेड होते ही नहीं है। मतलब धीरे धीरे इसमें जो लोग काम करते हैं उनका मोटिवेशन उनका मोटिवेशन डाउन हो जाता है, वो लोग आपस में झगड़े करने लग जाते हैं। जो कोऑपरेशन जो कि इसका मेन ये रहता है कि the mutual cooperation is the main thing behind cooperative organisation, तो वो जो म्यूचुअल कोऑपरेशन है वही टाइम के साथ साथ कम होते जाता है। एंड इसी वजह से जो जो इसका मेन स्पिरिट होता है कि म्यूचुअल कोऑपरेशन के साथ यहाँ पे काम होगा, वो धीरे धीरे कम होता जाता है। एंड एंड लास्ट में ये जो लोग हैं वो बजाय इसके कि सबके लिए मिल करके काम करे, वो लोग अपने लिए ही काम करने लग जाते हैं। ठीक है, जबकि कंपनी में ये होता नहीं है, जो शेयर होल्डर्स होते हैं उनके हाथ में तो मेन मैनेजमेंट होता नहीं है। तो अगर शेयर होल्डर्स में झगड़ा भी हो गया तो भी डायरेक्टर्स अपने हिसाब से कंपनी को चला सकते हैं। लेकिन यहाँ पे जो मेन कोऑपरेटिव सोसाइटी है वो तो मेंबर्स के ऊपर में ही है, तो अगर वो लोग अपने में झगड़ा करने तो वो लोग अगर अपने में झगड़ा करने लग जाएंगे तो फिर ये कोऑपरेटिव सोसाइटी को बनाने का फ़ायदा ही क्या हुआ, ठीक है। फिर है rigid rules and regulations. Excessive government regulation and control over cooperatives affect their functioning. For example, a cooperative society is required to get its account audited by the auditors of the cooperative department and to submit its account regularly to the registrar. These regulations and control may adversely affect the flexibility of operations and the efficiency of management in a cooperative society. अब गवर्नमेंट के कुछ ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं जो कि इतने स्ट्रिक्ट कभी कभार हो जाते हैं कि इनकी वजह से ये जो कंपनीज होती हैं, ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होते हैं, ये लोग अपने मन मर्जी से काम नहीं कर पाते हैं। जैसे एक, एक रूल है कि जितने भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होते हैं उनको अपने अकाउंट्स ऑडिट करवाने होते हैं, मतलब मेनली जो भी काम उन्होंने किया हुआ है, जो भी उनका हिसाब किताब है, तो वो हिसाब किताब ठीक है कि नहीं, ये काम उन्हें चेक करवाना होता है। फिर इसी के साथ साथ जो भी इनके अकाउंट्स होते हैं वो अकाउंट्स का कॉपी इन लोगों को रजिस्ट्रार के पास में देना होता है। तो ये जो रिजिड रूल्स लगा दिए जाते हैं कि सबसे पहले आप में जो भी काम हो रहा है आप उसे ऑडिट करवाइए, फिर ऑडिट करवाने के बाद वो सारा काम हमको दिखाइए। तो इसकी वजह से ये जो ये होते हैं, जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होते हैं, वो लोग उतने ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस को के अंदर में आ करके वो लोग का जो खुद का फ्लेक्सिबिलिटी होता है, मतलब अपने हिसाब से काम करने का जो मोटिव रहता है, वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाता है, ठीक है। फिर जो इसके बाद जो अगला पॉइंट है वो है लैक ऑफ कंपटीशन। अब देखिए ये जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ होते हैं ना, इन लोगों का उतना ज़्यादा कोई कंपटीटर खासकर होता नहीं है। They don't have much competition. जैसे जॉइंट स्टॉक कंपनी के केस में एक ही काम के लिए आपको 100 कंपनी मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे एक ही काम करने के लिए बहुत कम, 4-5 कंपनी से ज़्यादा आपको सोसाइटीज़ यहाँ पे मिलने वाले हैं नहीं। तो यहाँ पे जो कंपटीशन है वो बहुत कम है, एंड जहाँ पे भी कंपटीशन कम हो जाता है तो वहाँ पे मोनोपोली इस टाइप के जो चीज़ें हैं वो मार्केट में बहुत ज़्यादा होने लग जाते हैं। जैसे ही यहाँ पे कंपटीशन कम हुआ तो ये जितने भी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ हैं इनको ये बात मालूम है कि हमारा कोई कंपटीटर है नहीं, तो हम अपने हिसाब से हमें जैसा मन होता है हम लोग वैसे काम कर सकते हैं।
ठीक है। फिर है cash trading. The members of the societies are generally from poor sections of the society. These persons need credit facilities. On the other hand, private traders extend the credit facilities to the consumers. Though the societies sell goods at lower prices, but absence of credit facilities compel them to go to private traders for meeting their requirements. ये पॉइंट कुछ समझ में आ-, आया नहीं है, इसको यहाँ से अभी हटा देते हैं, ठीक है, ये पॉइंट छोड़ दीजिए। फिर next lack of secrecy. The affairs of a cooperative society are openly discussed in the meetings of the members. Every member is free to inspect the books and records of the society. Therefore it becomes difficult to keep the secrets of the business. अब कोऑपरेटिव सोसाइटी में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ये बात हर एक मेंबर को मालूम होनी चाहिए। Each and every member is bound to know, he has the right to know कि उस कंपनी में आखिरकार हो क्या रहा है। तो जब ऐसा होगा तो वो कंपनी आखिरकार अपना सीक्रेट जो चीज़ें हैं वो रखेंगी कैसे। हो सकता है कि कंपनी के जो टॉप लेवल के लोग हैं वो लोग कुछ लोग चीज़ों को सीक्रेट रखना चाहते हैं कि ये चीज़ को सीक्रेट रखने से हम लोग, हमारा जो कोऑपरेटिव सोसाइटी है इसको कुछ बेनिफिट हो सकता है, लेकिन जब मीटिंग होगा तो उस टाइम पे ये चीज़ बोलना ही होगा। तो सीक्रेसी नाम का चीज़ यहाँ पे रह, रह नहीं जाता है, ठीक है। फिर अब वेटेज टू पर्सनल गेन्स, यहाँ पे तो ये हम जान ही चुके हैं कि जो भी लोग कोऑपरेटिव सोसाइटी में काम करते हैं ये बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो लोग कोऑपरेशन को छोड़ करके, आपसी चीज़ों को छोड़ करके वो लोग अपने हिसाब से काम कर सकते हैं। They might work as per their belief. वो लोग ये बोल सकते हैं कि बाकी लोग बाहर में जाए, मैं अपने लिए काम करूँगा, तो ये बहुत ख़राब होता है, ठीक है। फिर lack of incentive and initiative. In a cooperative society form of organization, everybody is the owner of the society and over a period of time it becomes lifeless due to a lack of incentive and initiative as everybody is the owner but business does not belong to any one of them. अब यही इसका सबसे खराब बात है कि मैं इसका मतलब एक तरीके से मैं इसका म-, म-, एक तरीके से मैं इसका मालिक हूँ, बट मैं इसमें चाह कर भी अपने हिसाब से इसे नहीं चला सकता हूँ। मतलब जो मेंबर्स होते हैं वो लोगों के हाथ में यहाँ पर रहता नहीं है, वो लोग आपस में कुछ लोगों को इलेक्ट करते हैं एंड जो मेन पावर है वो उन्हीं लोगों के हाथ में रहता है। तो इसकी वजह से जो लोग होते हैं वो लोग ये सोचते हैं कि अरे यार इतना काम करके क्या फ़ायदा, सब कुछ तो जो भी है वो तो उसी के हाथ में है। तो इसकी वजह से लोग यहाँ पर डीमोटी-, डीमोटिवेट हो जाते हैं। लोग उतने ज़्यादा इन-, लोग इतने ज़्यादा इंटरेस्ट इस केस में यहाँ पे लेते नहीं हैं। They are not that much interested in doing the work of the cooperative organisation, ठीक है।
एंड करप्शन तो इसमें होता ही है। It is the worst demerit from which cooperative societies suffer, it is the biggest hindrance in the development and growth of business. यहाँ पे करप्शन अच्छा खासा होता है, ठीक है। तो ये थे इसके कुछ डीमेरिट्स। तो हमने इसका बेसिक्स जान लिया है कि Cooperative Organisation क्या होता है। बेसिकली कुछ लोगों का ग्रुप होता है जो कि आपसी सहमति से इकोनॉमिक गेन के लिए कुछ एक ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं, उसके जितने भी पैसे होते हैं वो सब आपस में कंट्रीब्यूट करते हैं एंड जो भी प्रॉफिट या लॉस होता है वो लोग आपस में बांट लेते हैं। जो कि हम इस पिक्चर में देख सकते हैं कि यहाँ पे हर एक आदमी अपना हिस्सा ला करके इस पजल को पूरा कर रहा है, ठीक है। तो यही होता है कोऑपरेटिव सोसाइटी। ये है मेंबर, ये है मेंबर, ये है मेंबर, ये है मेंबर, ये, ये है मेंबर। तो ये लोग मिल करके यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। जो भी पैसा यहाँ से आ रहा है वो पैसा ये लोग आपस में बांट ले रहे हैं, ठीक है। अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स हमने देखा, इसके Merits हमने देखे, इसके, इसके डीमेरिट्स हमने देखे। तो यहाँ पे हमारा बेसिक्स जो है वो इस चैप्टर का हो चुका है। कल का लेक्चर काफ़ी छोटा सा होने वाला है जिसमें हम इस चैप्टर को पूरा ख़त्म कर देंगे, ठीक है। एंड उसके बाद आपका जो पूरा सिलेबस है उसका जो एक पूरा हेडिंग है वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। सो मिलते हैं एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए do take very good care of yourselves, have a very nice day, take care of yourselves, bye bye, जय हिंद।